तो अभी समझते हैं कि आपको जो डाउट है, राइट, तो एक्चुअली वैलिड डाउट है, कल चल के कंफ्यूजन आएगा, तो ठीक है, ओके, कवर करते हैं डाउट नंबर वन कि when to use, sorry, when to create data inside test method, okay, ये एक डाउट, ठीक है। Then when to create data, when to create data using setup method, ठीक है, जहां पे हम लोग at the rate test setup का एनोटेशन यूज करते हैं, right, test setup, okay, and when to create data using utility, ठीक है। देखो हर चीज का इंपॉर्टेंस है तभी वो चीज बनी है, ठीक है, ऐसा नहीं है आप बोल सकते हैं कि कोई चीज बनी ही क्यों है, राइट, हर चीज का अपने अपने समय पे इंपॉर्टेंस है, ओके। तो अब देखो ये जो आपका डाउट था कि कब क्या यूज करना है, तो चलो समझो। अब देखो सबसे पहले समझते हैं ये टेस्ट डेटा कब बना है, when to create test data inside test method, ठीक है। तो सपोज करो कि ये है आपकी मेथड, ये है आपकी मेथड। अब इस मेथड, सॉरी, ये है आपका एक टेस्ट क्लास, ठीक है, इसको नाम दे देता हूं मैं एक सिंपल सा टेस्ट डेमो, ठीक है, टेस्ट डेटा डेमो, ओके। ये क्या है, एक आपका एपेक्स क्लास है, ओके। तो ये एपेक्स क्लास का, अ, मैं आपको बस जनरल जनरल बता रहा हूँ, ठीक है। इसके अंदर क्या है ना, चार मेथड है, सपोज करो चार नहीं तीन ले लेते हैं अभी के लिए, जगह कम ले लिए मैंने इसलिए, ठीक है। तो at the rate is test public static void method one, okay, ये एक मेथड हमने यहाँ पे ले ली, ठीक है। अब इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, कुछ डेटा बना लेंगे, करेक्ट। अब ये एक हमारी बन गई मेथड, दूसरे चीज यहाँ पे आ जाएंगे, तीसरा यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका मेथड नंबर टू और यहाँ पे आ गया आपका मेथड नंबर थ्री, ओके। अब देखो ये ऐसी और भी मेथड हो सकती है, चाहे मेथड नंबर फोर भी हो सकती है, फाइव हो सकती है, सिक्स हो सकती है, सेवन हो सकती है, ओके। अब आपको टेस्ट डेटा कब बनाना है, तो देखो अगर आपको आपके डेटा का काम, जैसे ना आपको अकाउंट ऑब्जेक्ट के ऊपर कुछ परफॉर्म करना है या होटल ऑब्जेक्ट के ऊपर करना है या किसी भी, राइट। तो फॉर एग्जांपल लेते हैं यहाँ पे अकाउंट ऑब्जेक्ट, ओके। तो अगर मुझे सिर्फ और सिर्फ अकाउंट ऑब्जेक्ट के ऊपर पूरे क्लास में सिर्फ एक बार ही काम करना है, बराबर, मतलब एक ही बार रिकॉर्ड बना के इंसर्ट करना है और कवरेज कर लेना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको सेटअप में बनाने की जरूरत है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि मेरे को इसका ज्यादा काम नहीं है ना। देखो, अगर मुझको, अगर मैं कहीं बाहर पे काम कर रहा हूँ, अगर मेरा ऑफिस बाहर है, राइट, पुणे मुंबई दिल्ली में, ठीक है, और मेरा नागपुर में बहुत बड़ा घर है, तो मैं पुणे मुंबई में फ्लैट क्यों लूँगा? मेरे को पता है कि मेरे को वहाँ पे चार छह महीने आठ महीने दस महीने काम करना है, फिर स्विच करना है, या फिर मेरे को अपने घर पे वापस आना है। तो इतने से समय के लिए मैं वहाँ पे फ्लैट लूँगा क्या? नहीं लूँगा, राइट। क्यों? आप ले सकते हो, आप देखो आपके पास ऑप्शन है कि आप फ्लैट ले सकते हो, बट वहाँ पे आप एक चीज समझो कि आपका वहाँ पे फ्लैट लेने के बाद क्या हुआ, आपका लॉस हुआ। क्यों? आपका पैसा वहाँ पे जाम हुआ। क्योंकि जो काम आपने पचास लाख का अगर फ्लैट लिया और आपको सिर्फ छह महीना रहना है, तो मेरे को बताओ छह महीने का मैक्स टू मैक्स अगर आप महीने का पंद्रह हजार भी किराया देते हो तो नाइन्टी थाउजेंड किराया जाएगा, राइट। और आपके पचास लाख वहाँ पे इन्वेस्ट हो गए, जो कि सही नहीं है, बराबर। तो आपने वहाँ पे क्या किया, सेटअप का यूज किया। कहाँ पे? पुणे में। क्यों सेटअप का यूज किया? आपने एक चीज पूरी खरीद ली ना, कॉमन टू ऑल, कि मैं कभी भी आऊँगा रहूँगा। लेकिन तुम साल में एक बार जा रहे हो, दो बार जा रहे हो, दस साल में दो बार जा रहे हो, पाँच बार जा रहे हो, उतने के लिए फ्लैट लेने की जरूरत है क्या? नहीं। आप उस समय जाके अगर आप हर चार महीने में भी जा रहे हो, हर आठ महीने, तो दो तीन दिन के लिए होटल में रह के काम कर लो, राइट। कोई सेंस नहीं बनता वहाँ पे फ्लैट लेने का। उसी तरीके से यहाँ पे अगर आपको एक ही बार डेटा का काम है, राइट, इस ऑब्जेक्ट के अंदर एक बार डेटा का काम है और ये डेटा भी बहुत कुछ बड़ा नहीं है, तो मेरा कोई मतलब ही नहीं है कि मैं इसको कॉमन डेटा बनाऊँ। कॉमन कब बनाते किसी चीज को? जब उसको आपके क्लास के अंदर मल्टीपल टाइम यूज करना हो। अगर इस अकाउंट ऑब्जेक्ट का मुझको यहाँ पे भी काम हो रहा है ना, अगर एटलीस्ट एक मेथड के ऊपर दूसरी मेथड में भी काम हो रहा है, तो सेंस बनता है किसके, कि मैं वो डेटा कॉमन बना लूँ। क्यों? क्योंकि मेरे को दो बार बनाने की मेहनत जा रही है, राइट। दो बार बनाने की मेहनत जा रही है, तो उस केस में मैं डेटा कॉमन बनाऊँगा। लेकिन मेरे को सिर्फ अकाउंट ऑब्जेक्ट का रिकॉर्ड यहाँ पे बनाना है, यहाँ पे तो मुझे जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे मुझे सपोज करो मुझे होटल ऑब्जेक्ट का रिकॉर्ड बनाना है, यहाँ पे सपोज करो मुझे अपॉर्चुनिटी ऑब्जेक्ट का रिकॉर्ड बनाना है, तो मेरे को बताओ जब एक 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 ही बार चीज करनी है, राइट, एक एक ही बार अगर चीज करनी है तो क्यों बेमतलब का खर्चा करना, समझ रहे हो?
अगर तुमको यहाँ से एक दिन के लिए बाहर जाना है तो तुम गाड़ी खरीदोगे क्या? नहीं खरीदोगे, गाड़ी किराए से करके जाओगे। एक दिन के लिए कोई गाड़ी खरीदेगा क्या? नहीं। खरीद सकता है वो, वो अलग चीज है, बट खरीदेगा क्या? नहीं। उसी तरीके से यहाँ पे आप अकाउंट का, होटल का, अपॉर्चुनिटी का डेटा सेटअप में क्रिएट कर सकते हो, बट ये मूर्खपना हो गया ना। एक दिन के लिए जाना है तो कोई जरूरत ही नहीं है। उसी तरीके से एक मेथड के अंदर अगर आपको डेटा क्रिएट करना है तो क्या मतलब आता है आपको सेटअप के अंदर डेटा बनाने का? ये होगी पहली चीज। हाँ, अगर आपको इन फ्यूचर अगर रिक्वायरमेंट आती है कि मेरे को अकाउंट का रिकॉर्ड, ये वो लोग बोल रहे हैं कि फिर से ना एक अकाउंट की एक, एक मेथड बना लो यहाँ पे, ठीक है, एक मेथड बना लो यहाँ पे इस तरीके से at the rate is test public static void method four, okay, ऐसा बोल रहे हैं। और अपने को क्या करना है, एक बार और डेटा बनाना है अकाउंट ऑब्जेक्ट का, सही है। तो कैसे बनाएँगे, यहाँ पे ना मैं थोड़ा सा नीचे ले लेता हूँ इसको। यहाँ पे क्या कर लूँगा मैं, एग्जाम्पल अकाउंट, फिर से अगर मेरे को बनाने को बोल रहे तो मैं क्या करूँगा, अभी इस केस में मैं फंस गया। क्यों फंस गया? क्योंकि मेरा दो दो बार मेहनत जा रहा है। अब सपोज करो ये अकाउंट बनाने के लिए आपको अगर, अ, दस लाइन का, बीस लाइन का या बड़ा कोड लग रहा है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे भी बनाना पड़ेगा, यहाँ पे बनाना पड़ेगा, बराबर। तो इस केस को अवॉइड करने के लिए आप फिर क्या कर दोगे, यहाँ का भी डेटा हटा देना, यहाँ का भी डेटा हटा देना, और आप किसको रोल में लेके आओगे, आप रोल में लेके आओगे अभी अपने यूटिलिटी, सॉरी क्या बोलेंगे उसको, अपने टेस्ट सेटअप को, राइट। तो ये क्या है, टेस्ट सेटअप, राइट। अब ये रोल में आया क्यों, क्योंकि तुमको कॉमन डेटा चाहिए, मतलब तुम हर दो महीने में या तुमको रोज बाहर जाना है, तुमको रोज दो दिन के बाद भी अगर तुमको बाहर जाना है तो तुमको गाड़ी लेना जरूरी है। रोज रोज किसको मांगोगे, बराबर, रोज रोज किराए से करके जाओगे क्या नहीं तुमको। और अगर हर दस दिन में, हर हफ्ते में पुणे में जाके रहना है, मुंबई में जाके रहना है, तो फिर आपके लिए वो सफिशिएंट चीज है कि ये वैलिड चीज है कि आप क्या करो, वहाँ पे फ्लैट किराए से लो या फिर आप वहाँ पे फ्लैट परचेस करो, राइट। क्यों? क्योंकि आपको फ्रिक्वेंटली जाना पड़ रहा है। तो जो डेटा आपको फ्रिक्वेंटली यूज करना है उसको हमेशा सेटअप के अंदर लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैं अभी इसका नाम दे देता हूँ, सेम सेम ही क्लास है, ठीक है, इसी क्लास को test test data demo. But यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मेरे को दो बार अकाउंट का काम पड़ रहा है, राइट। तो इस केस में मेरे को डेटा बनाने की जरूरत नहीं। हाँ, अगर यहाँ पे होटल का एक बार है, अपॉर्चुनिटी का एक बार है, तो यहाँ पे डेटा बना लूँगा, बट यहाँ पे तो कोई सेंस नहीं बनता, राइट। तो मैं क्या कर लूँगा, यहाँ पे एक मेथड बना लूँगा, कौन सी, at the rate test setup वाली, और ये मेथड क्या करेगी आपका, public static void create common data, common data बना के दे देगी आपको, बराबर। तो यहाँ पे कॉमन डेटा बन गया, कॉमन डेटा बना तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा, कॉमन डेटा बना तो, तो आपको, आप ना एक, एक ही बार में यहाँ पे क्रिएट कर लोगे। क्या क्रिएट करोगे यहाँ पे आप, इसको एक सेकेंड ना, हम्म, आ गया, ओके, यहाँ पे आप लिख लोगे अकाउंट क्रिएट करने का लॉजिक, बराबर, अकाउंट क्रिएट करने का लॉजिक। तो आप फिर को आप फिर आपको अकाउंट क्रिएट करने के लिए एक मेथड में बोला जाए, दो में बोला जाए या दस में बोला जाए, आपके पास तो डेटा क्रिएट है। अगर तुम्हारा फ्लैट पुणे में है तो तुम सौ बार जाओ, कौन रोक रहा है, बराबर, समझ रहे हो। इसीलिए आपको सेटअप में डेटा क्रिएट करना है। बट अगर आपको सिंगल सिंगल ही काम है, जैसे यहाँ पे सिंगल काम है होटल का, अपॉर्चुनिटी का, तो इसको सेटअप में लेने की जरूरत है क्या? नहीं, कोई जरूरत नहीं है। एक बार से भी अगर ज्यादा बार यूज हो रहा है आपका डेटा, राइट, तो उस केस में आपको सेटअप में लेना है। बट अगर, अगर आप ऐसे भी सेटअप में लेते हो तो भी कोई मना है क्या? आप साल में एक बार पुणे में जा रहे हो, आपको फ्लैट लेना है तो आपको कोई रोकेगा क्या? आप महीने में एक बार कार निकाल रहे हो, सा-, छह महीने में एक बार कार निकाल रहे हो तो भी आपको कोई रोक रहा है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि जरूरत कभी भी बढ़ सकती है। आज मैं छह महीने में एक बार कार निकाल रहा हूँ, लेकिन सातवें महीने में मेरे को जरूरत पड़ी, आठवें महीने में जरूरत पड़ी, तो मैं क्या, मेरे काम नहीं आएगी, राइट। तो इसी तरीके से अगर आपने ये वाला डेटा भी सेटअप के अंदर बना लिया तो भी कोई फॉल्ट नहीं है, ठीक है, बट क्या कोई सेंस नहीं बनता, समझ रहे हो, कोई सेंस नहीं बनता। तो इसीलिए आपको फिर क्या करना है, उस डेटा को सेटअप में नहीं लेना। सेटअप में हमेशा वही डेटा लो जो आपको कॉमनली यूज होता हो, ठीक है। तो बाकी डेटा को आपको सेटअप में लेने की जरूरत नहीं है, और अगर इनकेस लेते हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, ठीक है। तो आप सिंपल सिंपल क्या कर सकते हो, बाकी का डेटा यहाँ पे ऐसे बना लो, मेथड वन, राइट। और जहाँ पे आपको जरूरत आती है वहाँ पे आप सिंपल क्या करना, क्वेरी कर लेना अपने, अ, कॉमन डेटा को, हो गया आपका काम, ठीक है। ये मेथड वन, ये मेथड टू, ओके, ठीक है। तो ये हो गई आपकी मेथड टू, ठीक है। और आपको अगर कोई मेथड बनानी है और बना लो, ठीक है, समझ रहे हो? तो यहाँ पे आपको जो लॉजिक लिखना है आप लगो। जैसे अकाउंट का मेरे को मेथड वन में काम है, मेथड थ्री में काम है, तो मैं क्या कर लूंगा, क्वेरी करूंगा यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। तो क्वेरी करने से मेरा जो सेटअप के अंदर डेटा है वो आ जाएगा और मेरा काम हो जाएगा। मेरे को दो दो बार रिकॉर्ड क्रिएट करके जरूरत नहीं पड़ेगी। समझ रहे हो? दो बार रिकॉर्ड क्रिएट करने की जरूरत पड़ेगी क्या? नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी? बिकॉज रीजन आपके सामने है, करेक्ट। और यहाँ पे अगर मुझे होटल का रिकॉर्ड बनाना है तो यहाँ पे मैं अपना होटल ऑब्जेक्ट का रिकॉर्ड बना लूंगा, समझे? तो यहाँ पे एग्जाम्पल होटल रिकॉर्ड, बराबर। इसको तो मैं सेटअप में नहीं लिखूंगा, मेरे को एक ही बार काम है ना, क्यों बेमतलब में सेटअप में लिखूं? लिखना है तो लिखो, नहीं लिखना है तो मत लिखो, राइट। पर अभी यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ कि आपको, आपने सेटअप के अंदर जो डेटा लिखा है, राइट, वो सिर्फ इस ही क्लास के लिए कॉमन है, समझे? सिर्फ इसी क्लास के लिए कॉमन है सेटअप के अंदर का डेटा। तो अगर मेरा और मेरा कोई दूसरा क्लास है, जैसे सपोज करो कि अब मैं और एक क्लास बनाता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ओके, तो ये मेरा एक दूसरा क्लास है जिसका नाम है टेस्ट अदर डेटा, ठीक है। तो ये एक दूसरा क्लास है मेरे पास। अब यहाँ पे भी क्या हो रहा है, मुझे यहाँ पे भी ना सेटअप बना लूंगा मैं, ठीक है, या सेटअप बनाओ मत बनाओ वो अलग चीज़ है, आपकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। बट मुझे यहाँ पे भी ना क्या जरूरत पड़ रही, अकाउंट ऑब्जेक्ट क्रिएट करने की जरूरत पड़ी है, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे सेटअप बना रहा हूँ, बराबर। सेटअप बनाने के बाद पब्लिक स्टैटिक वॉइड, एक सेकेंड ना, मैं इसको थोड़ा सा साइड में करता हूँ, इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे करेंगे, इसको ब्लैंक रहने दो अभी, इधर चलो, इधर बनाता हूँ, ओके। इसका नाम देता हूँ मैं टेस्ट अदर डेटा, ठीक है, ये दे दिया। अब मैं क्या करूंगा, जो काम मैंने इधर किया सेम यहाँ पे कर लूंगा, राइट। कैसे, वही same at the rate test setup Public static void create common data, correct. यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, कॉमन डेटा में अकाउंट का रिकॉर्ड क्रिएट कर रहा हूँ। अकाउंट का बोले या किसी भी, ठीक है, कोई भी ऑब्जेक्ट का करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, कस्टम रहे स्टैंडर्ड रहे, डजेंट मैटर, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया। अब मैं यहाँ पे नीचे में और मेथड बना रहा हूँ कुछ, मेरी मेथड का नाम रहेगा पब्लिक स्टैटिक वॉइड टेस्ट वन, ठीक है। और ये सारी की सारी at the rate is test रहेगी। इस टेस्ट लिखो या टेस्ट मेथड लिखो, मैंने आपको बताया था कि कब टेस्ट मेथड करना है, कब इस टेस्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक, दूसरी, तीसरी, ठीक है। तो ये है आपकी मेथड टू और ये है आपकी मेथड थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को फिर से अभी अकाउंट का काम है, ओके। यहाँ पे मेरे को होटल का काम है और यहाँ पे मेरे को फिर से अकाउंट का काम है, राइट, बराबर। अब ये भी रन हो जाएगा। तुम क्या करोगे, ऊपर में अकाउंट का डेटा सेटअप में वैसे भी क्रिएट कर रहे हो, राइट। ये सेटअप वाला है, ठीक है, ये ऊपर से हट गया। मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देता हूँ एट द रेट, एक सेकेंड ना, ये देखो यहाँ से, अ, वो रिमूव हो गया, इसको समझो, ठीक है। ये क्या है, सेटअप वाला डेटा है, ठीक है। इसको हाईलाइट कर देता हूँ, at the rate test setup यहाँ पे यूज किया है, ओके। तो अब देखो यहाँ पे भी डेटा है, तो यहाँ पे जो बनाओगे वो इस क्लास के अंदर एक्सेसिबल है और यहाँ पे जो बनाओगे वो इस क्लास के अंदर एक्सेसिबल है, ठीक है। तो आपको अभी समझ गया कि सेटअप कब यूज करना है, कॉमन डेटा कब क्रिएट करना है, यहाँ का डेटा जब पूरे क्लास के लिए जरूरी हो तो, बराबर। सेम हमने यहाँ पे किया। अब गड़बड़ क्या हो रही है कि ऐसा आपका एक से ज्यादा क्लास है तो दो क्लास हो गए, एक कौन सा टेस्ट अदर डेटा और एक है आपका टेस्ट डेटा डेमो, बराबर। अब इस क्लास को भी जरूरत पड़ रही है अकाउंट क्रिएट करने की और इस क्लास को भी जरूरत पड़ रही है अकाउंट क्रिएट करने की, बराबर, ठीक है। अब अगर आपने रन ऑल किया, अगर आपने रन ऑल किया तो सारे Test Classes रन हो जाते, ठीक है। या फिर, या फिर आपने वैसा भी नहीं किया, बट एनीवे देखो कि आपके इस टेस्ट क्लास का साइज बढ़ रहा है, आपके इस टेस्ट क्लास का भी साइज बढ़ रहा है, तो कोड कॉम्प्लेक्स हो रहा है, राइट। और अभी दो क्लासेस है तो ठीक है, बीस हुए तो, पच्चीस हुए तो, तीस हुए तो, जहां पे आपको पच्चीस बार तीस बार अकाउंट का रिकॉर्ड क्रिएट करना है, तो भले ही साइज में कोई इशू नहीं आता है टेस्ट क्लास के कैरेक्टर लिमिट में, पर मुझे एक बात बताओ कि कोई मतलब है पचास बार एक ही चीज करने का? नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे ऐसे केस में, एक क्लास बनाएंगे, एक क्लास बना लेंगे यूटिलिटी, इसको Test Factory भी बोलते हैं, ठीक है। Test Factory ऐप, जब भी देखो टेस्ट क्लास के लिए यूज करोगे तो वो ज्यादातर Test Factory वर्ड का यूज होता है, ठीक है। और नॉर्मल एपेक्स क्लासेस के लिए करोगे तो एपेक्स क्लास का यूज होता है, ठीक है, सॉरी यूटिलिटी क्लास ऐसा उसका प्रोनाउंसिएशन करते हैं, ठीक है। तो वो सब टेक्निकल चीजें, उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देना, ठीक है ना। आधे लोग उसी टेंशन में मर जाते हैं कि क्या Test Factory और क्या वो यूटिलिटी, ठीक है। तो ज्यादा वो सोचना नहीं उस बारे में, ठीक है। जो बता रहा हूँ वही ध्यान दो, ठीक है। जैसे जैसे कॉम्प्लेक्स टास्क आएँगे वो सिर्फ डराने का, वो जितने ज्यादा टेक्निकल वर्ड यूज करोगे उतना ज्यादा दिमाग में डर, डर बैठता है, ठीक है। तो अपने हिसाब से सोचना अपने को क्या पड़ता है, ठीक है, बाकी लोगों का ध्यान नहीं देना, ठीक है। तो ये क्या है यूटिलिटी, ये भी क्या है एक एपेक्स क्लास ही है, ये बाकी दोनों क्लास की तरह। फर्क सिर्फ इतना क्या है कि इस क्लास को भी हम लोग क्या कर रहे हैं, टेस्ट क्लास के लिए यूज कर रहे हैं। तो टेस्ट क्लास के लिए अगर यूज करें तो आपको पता है कि टेस्ट क्लास के लिए अगर यूज कर रहे हैं तो इसको at the rate is test mention करना पड़ता है। क्यों? इसलिए क्योंकि आपको जैसे पब्लिक क्लास, क्लास नेम मैं यहाँ पे देता हूँ यूटिलिटी डेमो, ठीक है, ऐसे सिंपल। क्यों इसको at the rate is test annotate किया हमने? बिकॉज मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि अगर इसको at the rate is test annotate करते हैं तो इसके कैरेक्टर काउंट नहीं होते, इसलिए हमने इसको at the rate is test किया। ओके, अब मैं क्या करूंगा, सिंपल सिंपल इसके अंदर public static void create account, बराबर, क्रिएट अकाउंट, और इसके अंदर आपको जो भी पैरामीटर देने हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक स्ट्रिंग देना है, स्ट्रिंग नेम है ना, स्ट्रिंग ईमेल, ऐसे जितने भी आपको देनी है वो आप इसके अंदर पास कर दो। पास करने से क्या होगा, डेटा इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। ये पैरामीटर है, इसको मैं दूसरे कलर में दे रहा हूँ, ठीक है। पैरामीटर सबको समझता है, लास्ट क्लास में मैंने बताया था, ठीक है। अब देखो ये क्या आ रहे हैं, इस मेथड के अंदर आ रहे हैं, तो आपको यहाँ पे भी अकाउंट बनाना पड़ रहा है, यहाँ पे भी अकाउंट बनाना पड़ रहा है। तो इससे बेटर क्या करो, एक ही जगह पे करो काम, राइट। और कैसे करोगे फिर आप, सिंपल सिंपल इस वाले क्लास को देखो, ये जो आपका क्लास है इसको यहाँ से सेटअप के अंदर से कॉल कर दो, बराबर, सेटअप के अंदर से कॉल कर दो, तो क्या होगा कि ये जो सेटअप है ये अगर इसको कॉल करेगा, बराबर, पैरामीटर पास करेगा जो भी उसको डेटा चाहिए, और वैसा ही डेटा ये आपको इधर रिटर्न करेगा, बराबर। ये हो गया कम्युनिकेशन इनका। सेम वे इसको जो डेटा चाहिए वो वैसे पैरामीटर पास करेगा, ये वैसा डेटा उसको रिटर्न करेगा। फिर कोई तीसरा आता है वो वैसे पैरामीटर पास करेगा, वैसा डेटा पास करेगा। तो जैसे पैरामीटर वैसा डेटा, राइट, जैसे पैरामीटर वैसा डेटा। तो उस हिसाब से क्या हुआ, आपका यूटिलिटी क्लास क्यों काम में आया, जब आपको मल्टीपल क्लासेस में सेम डेटा यूटिलाइज करना है तो क्यों बार बार बनाना है ना, उसको बार बार बनाने की कोई जरूरत नहीं। आप डायरेक्टली क्या करो, class name dot method name call करो, बराबर। उसको जो आपको पैरामीटर देने हैं दो, नहीं देने हैं मत दो। वो आप, आपकी कंप्लीटली आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको पर्टिकुलर डेटा चाहिए तो पैरामीटर पास करो, नहीं चाहिए तो मत करो, है ना, और वो आपका काम करके आपको दे देगा, राइट। तो ये फर्क होता है आपके इस क्वेश्चन का आंसर है ये कि कब आपको डमी डेटा क्रिएट करना है मेथड के अंदर, कब आपको सेटअप का यूज करना है और कब आपको यूटिलिटी का यूज करना है, ठीक है। तो ये था उसका डेमोन्स्ट्रेशन। और आई डोंट थिंक कि अभी आपको इसके ऊपर कोई क्वेश्चन आने चाहिए, ठीक है। देखो सेम क्लास के अंदर अगर काम है तो कॉमन डेटा बनता है, और मल्टीपल क्लासेस के अंदर अगर सेम डेटा जा रहा है तो हम क्या करते हैं, एक ऐसा कॉमन क्लास बनाते हैं जो आपको डेटा बना बना के देगा, है ना, डेटा बना बना के देगा। जैसे मेरा एक दुकान है, मेरा एक दुकान है और मेरे को उस दुकान के लिए रोज सपोज करो दही की जरूरत पड़ती है या पोहा की जरूरत पड़ती है, है ना। तो मैं रोज दुकान में क्यों जाऊंगा, या मैं उसको, मैं क्या करूंगा, किसी को कॉन्ट्रैक्ट दे दूंगा, बराबर, उसको कॉन्ट्रैक्ट दे दूंगा, वो रोज सुबह आके मेरे को लाके दे देगा। मैं रोज उसके दुकान में जाऊंगा, रोज सामान लेके वापस आऊंगा, क्यों? उसको उसके बेट उससे बेटर मैं क्या बोलूंगा, भाई तू मेरे को रोज दुकान में लाके देते जा, बराबर, मेरे को पचास किलो रोज का पोहा लगता है, मेरे को लाके देते जा, मैं तेरे को पैसे मंथली मंथली या डेली बेसिस पे जो भी है वो दिया करूंगा। तो मेरा जाने आने का खर्चा बच गया। क्यों? क्योंकि वो मेरे को रोज उसका काम पड़ रहा है ना, एक ही दिन नहीं पड़ रहा है, बराबर। तो मेरी एक दुकान के लिए भी लग रहा है, मेरे दूसरे दुकान के, ऐसे मेरे अगर दस दुकान है, बराबर, तो मेरे दस दुकान के दस लोग रोज पोहा लाने से बेटर है वो एक दुकान का एक आदमी रोज दस दुकान में पोहा पहुंचा दे, तो दस लोगों का काम बच गया, समझ रहे हो? तो ये होता है कॉमन का यूज, समझे? आई होप अभी ये टॉपिक आपका क्लियर हो गया हो। ओके।